एक सही बात बताऊं, मेरा ना हर दिन कुछ ना कुछ चटपटा और अलग खाने का मन करता है। मतलब हर दिन अलग बना बना कर बोर हो चुका हूँ, फिर भी कुछ अलग खाने का मन कर रहा है। पर आज ज़्यादा मेहनत नहीं करूँगा, बस ले लूँगा तीन आलू। सबसे पहले तो आलू नमक को उबलते पानी में डालकर आलू को पकने दो। फिर जब तक आलू उबल रहे तब तक मैंने ले लिया है प्याज, टमाटर, हरी मिर्च। और प्याज, टमाटर, हरी मिर्च को ना जितना बारीक काट सकते हो उतना बारीक काटो। अब आप कहोगे कि बारीक काटनी तो दिक्कत है, तो हाँ उनके लिए दिक्कत है थोड़ी जिन्हें कटिंग बिल्कुल नहीं आती। तो देखो मैं जितना बारीक काट रहा हूँ उतना अगर नहीं भी बारीक काट पाओगे ना तो भी चल जाएगा, पर फिर भी ट्राई करना जितना बारीक काट सकते हो उतना बारीक काटने की। और वैसे मैंने कटिंग चॉपिंग पे एक दो वीडियो ऑलरेडी शेयर की है, पर अगर फिर भी कटिंग चॉपिंग पे कोई वीडियो चाहिए तो कमेंट में बता देना। अब देखो दस पंद्रह मिनट तो हो ही चुके हैं, आलू भी उबल ही गया रहेगा, तो इसे निकाल लो। फिर आलू को गर्म पानी से निकाल कर ठंडा कर लिया है और इसके बाद मैं इसके छिलके निकाल ले रहा हूँ। और छिलके उलके निकाल कर इसे काट लो। और इसे काटने में भी ज़्यादा कुछ नहीं है, बस वही बड़े बड़े क्यूब में काटना है। फिर इस तरह से इसे बड़े बड़े टुकड़ों में काट कर इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। फिर इसे निकालने के बाद इसमें मिला लो दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर। फिर आलू में कॉर्नफ्लावर डालने के बाद आलू को अच्छी तरह से मिला लो। देखो मैंने इसमें नमक, मिर्ची मसाला कुछ नहीं मिला है, बस इसके बाद ले लो एक पैन, उसमें डाल दो तेल और डाल दो आलू। तेल लिया लगभग तीन बड़े चम्मच, और अगर नॉन स्टिक पैन का यूज़ करोगे ना तो ज़्यादा बेटर है। और ये भी बता दे रहा हूँ कि अगर नॉर्मल पैन का यूज़ करोगे तो थोड़ी दिक्कत आ सकती है, पर कोई नहीं, नॉर्मल पैन पे भी अगर लगातार चलाते रहोगे ना तो कोई दिक्कत नहीं होगा। फिर इसे निकाल कर प्याज, टमाटर, हरी मिर्च कटी हुई डाल दो, साथ में डाल दो नमक, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा काला नमक, दो बड़े चम्मच हरी चटनी, और चटनी के साथ एक बड़ा चम्मच केचप डाल दो। और सबसे आखिर में डाल दो बारीक कटी हुई हरी धनिया। और हरी धनिया डालने के बाद इसे कर लो मिक्स मिक्स मिक्स। वैसे इसमें नींबू भी डाल सकते हो, चाट मसाला भी डाल सकते हो, लेकिन मेरे पास नींबू चाट मसाले ख़त्म हो गए थे इसलिए मैंने नहीं डाला, पर मेरे पास सेव था तो मैंने सेव ज़रूर डाला है। तो aloo chaat रेडी है। बाकी अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, Chef Prateek's Kitchen को सब्सक्राइब।